हाई गाईस मेरा नाम है संचत और आप देख रहे हैं टेक बार आप लोग को पता है कि यार जो चाइना में फोन आते हैं वो पहले आ जाते हैं और उनके टेकनोलजी भी को थोड़ी सी एडवांस होती है तो इसी केस मैंने जो है रेडमी के फोर्टी प्रो मंगवाया वहां से और मेरे को कुछ चीज़े है जो आप लोग के साथ शेयर करनी है जो कि हो सकता है फ्यूचर वाले दूसरे फोनों में देखने को मिले या फिर आपको हो सकता है कि यही फोन पसंद आ जाए कोई शॉर्टी नहीं कि इंडिया में कब आएगा किस नाम से आएगा आएगा आए साथ मूवी देख पाता है या कोई भी मतलब म्यूजिक सुन पाता है वीडियो के साथ अब फाइनली ये फोन में देखने को मिल रहा है और हम जो है दो एर फोन से खट्टे कर सकते हो ब्लोटूथ वाले मुझ अच्छा लगा या रही है अच्छा फीचर है बागी फोनों म कुछ जादे ही प्रीमियम देखने को मिल जाता है इसके ना अपर राइट साइड में देखो एक स्क्रैच टाइप कर डिसाइन लग रहा है मुझा तो यह ऐसा लग रहा है कि फिंगर्प्रिंट आ गया है गंदा हो गया हो बट हाँ यार कुछ यूनीक सा बनानी कोशिश कर लाइव देखने में बुरा नहीं लग रहा है बट हाँ कुछ अलगी चीज बनाई हुई है और शाओमी आजकल जग सच में बहुत प्रीमियम फोन मना रहा है क्योंकि इसके फ्रेंट और बैक दोनों के अंदर गोरिला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन है और इसके स्पीकर्स भी काफी जादा अच्छे देखने को मिल जाते है और इसके अंदर डूल 5G का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है अब दोनों से 5G ला सकते हो यसे शाओमी के फोन में टिपिकली यह एक्सपेक्ट नहीं किया जाता है बट क्योंकि यह बिल्कुल फ्लैक्शिप हाइंड लेव इस डाली मेरे साब से इंटरस्टिंग बनाता है इस फोन को मतलब जनरली ऐसे आते नहीं है अब मैं अपने फेवरिट पार्ट के ओपर आता हूँ वो है इसकी डिस्पले सच में गाईज एक बर इसकी ओल्वेज ओन डिस्पले जो है जैसे लॉक स्क्रीन पर जाते है फिर करते है यह तीन प्रोसीजर मुझे देखना बहुत इंटरस्टिंग लगता है ऐसे वाल पेपर अभी तो कोई भी ब्रैंड नहीं बना रहा है सिर्फ मेरे कोई शाओमी के फोन महीं देखने को मिला है और जैसी लॉक करते है वापिस जो है प्लैनेट कितना जादा कूल लग मैं Bluetooth 5.2 भी देखने मिल जाता है जो कि latest है और true tone वाला feature भी देखने मिलता है डिस्प्ले के अंदर जो color temperature change करते है तो हां भाई काफी चीजर डाली है शाओमी ने वैसे बागी मैं आप लोग को यह बतारता हूं कि जैसे जितनी भी apps मैं launch कर रहा हूं या फिर अगर स्क्रॉ कुछ भी देखके मतलब अच्छा लगता है मैं पता क्यों बार बारे चीज रिपीट कर रहा हूं कि मैंने नोटिस किया कि लोग OPPO और Vivo के high-end phone खरीद लेते है जैसे कि देखा ही आप लोग ने X50 Pro भी बिचाता पिसली बार OPPO Find X2 ये pro वाली variant वो भी बिके थे तो उस के अगर मैं बात करूं तो यहां पर 64 पिक्सल का में कैमरा है बाकी जो दो कैमरे एक अल्टरा वाइड है एक नॉर्मल है अगर आप लोग उसे चैमरे सेंपल की बात करों तो यहां पर भी बहुत ज़ादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है सच मैं exceptionally great भी बोल सकता हूं मैं इसक के 60 fps भी है और अगर मैं गेमिंग के बारे में बात करों तो कि snapdragon 888 है तो गेमिंग तो ही कमाल की इसकी उसमें कोई दिक्कत नहीं है बट गेमिंग के लिए फीचर भी दे रखे है जैसे की 360 Hz का यहां पर touch sampling rate है जिससे अब three fingers अगर यूस करते हो अपने phone में gaming करते समय तो व level की लग रही है phone in short मुझे बहुत interesting लगा है काफी चीज़ जो यह नहीं नहीं लेकर आता है जिसके मैं आप लोग को बताया I hope यार यह इंडिया में आए और कुछ must price पर आ जाए तो मैं तो दिल खोल कर recommend करना चाहूँगा बस audience बहुत कम है यार इनको खरीदने वाली शैद इसलिए नहीं चाहिना तक ही रह जाते है ऐसे phone खेट यहाँ पर वीडियो का तमझाती है I hope आपको मजाया हो कुछ नया देखने को मिला हो अगर है तो like करकर ज़रू जाना और subscribe करके हमारी Tech Bar Army को join कर लो आम लोग quality भी रखते हैं अगरे मिलते हैं तैंक्स बहुते